अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल taleem o terbeat ki dunya। मैं हूं मोहम्मद यासिर इकबाल। स्टूडेंट, हमारे पास एक्सरसाइज जो है 1A है, उसका क्वेश्चन नंबर जो 2 हम स्टार्ट करने लगे। क्वेश्चन 2 में कह रहा है कि find prime factorization each of the following number leaving your answer in index notation. ठीक है, एक तो prime factorization की बात कर रहा है और दूसरी बात कर रहा है इंडेक्स नोटेशन की। ये ठीक है, इंडेक्स नोटेशन, ठीक है। इन दोनों को prime factorization और इंडेक्स नोटेशन का सबसे पहले तो हमें प्राइम फैक्टर का पता होना चाहिए। यानी प्राइम फैक्टर एक ऐसा फैक्टर, यानी मल्टीपल जिसे कहते हैं या टेबल आप कह सकते हैं, एक ऐसा नंबर प्राइम फैक्टर वो होते हैं जिन पे सिर्फ अपना टेबल जाता है या वन का जाता है। जैसे फाइव है, फाइव पे कोई टेबल नहीं जाता है, यानी वन फाइव ज़र फाइव या फाइव को डिवाइड करें फाइव के साथ तो फाइव वन ज़र फाइव। सेवन को देख लें, सेवन भी एक प्राइम फैक्टर है, यानी prime number है, क्योंकि सेवन पे सिर्फ सेवन का टेबल जाता है या वन का जाता है। नाइन का देखें तो नाइन हमारे पास prime number नहीं है, जो नाइन है वो हमारे पास कंपोजिट नंबर है। क्यों कंपोजिट नंबर है? क्योंकि नाइन पे जो है टेबल जाता है हमारे पास नाइन का भी, वन का भी, थ्री का भी जाता है। तो कंपोजिट नंबर ऐसे नंबर होते हैं जिन पे दो, यानी कि दो से ज़्यादा टेबल जाए, यानी अपना वन का और उसके अलावा भी कोई ना कोई टेबल, कम से कम एक और टेबल जाना चाहिए, तो वो कंपोजिट नंबर होते हैं। ठीक है, तो प्राइम फैक्टर मतलब एक ऐसे हमने फैक्टर निकालने हैं जिन जैसे हमारे पास वन यानी नहीं टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, इस तरह के हमने फैक्टर निकाले। तो चलें स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। हम लिखेंगे जी prime factor of 72 is equal to, 72 के फैक्टर निकालने बहुत आसान सा काम है। आप 72 को इस तरह लिखें और पहले ऐसे एलसीएम की तरह आप निकाल लें इसका। 2 का टेबल पहले इस पे लिखें, टू थ्री ज़र सिक्स, यानी टू, टू को थ्री से मल्टीप्लाई करो सिक्स होता है, तो सेवन में से सिक्स चले गया तो वन बचा, इधर आके ट्वेल्व बन गया, टू सिक्स ज़र ट्वेल्व। फिर टू वन ज़र टू, थ्री में से टू वन ज़र टू किया तो थ्री में से टू चले गए, एक बचा सिक्सटीन बन गया, टू एट ज़र सिक्सटीन। फिर टू नाइन ज़र एटीन, फिर आप देखिए थ्री थ्री ज़र नाइन और थ्री वन ज़र थ्री। तो हमारे पास तीन दफ़ा दो है, दो दफ़ा तीन है, यानी two multiply by two multiply by two multiply by three and three. तो ये पहला काम हमारा हो गया prime factorization वाला। दूसरा उसने हमें क्या कहा था कि इंडेक्स नोटेशन। अब इंडेक्स नोटेशन क्या होगी वो हम मेंशन करते हैं यहाँ पर, आपने ऐसे लिख देना index notation is equal to, अब देखो टू की पावर थ्री इंटू थ्री की power two, this is index notation. अब इंडेक्स नोटेशन का ये मतलब होता है कि जब बेसिस सेम होती हैं, जैसे टू जो है वो बेस कंसीडर होगा और इसके ऊपर वन जो है इसका एक्सपोनेंट एग्जिस्ट करता है, वन इसका एक्सपोनेंट है, तो जब भी बेस एक जैसी हो तो उनके जो एक्सपोनेंट होते हैं, उनकी जो पावर्स होती हैं वो ऐड हो जाती हैं। इसलिए ये जो तीन दफ़ा टू था इसको हमने एक बार लिखा, यानी बेस को एक बार लिखा और इनके एक्सपोनेंट यानी पावर को ऐड करना है, ये वाला one plus one two, two plus one three.
इसी तरह इनको देखें तो ये थ्री है, ये इस बेस से डिफरेंट बेस है, यानी टू और थ्री दो डिफरेंट बेसेस हैं, इसलिए थ्री को एक बार लिखा, इसकी एक्सपोनेंट वन और एक वन, तो इसकी पावर क्या होगी टू। तो जब पावर की फॉर्म में लिखते हैं, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखते हैं, तो उसे कहते हैं इंडेक्स नोटेशन। तो यूँ पार्ट ए कंप्लीट हो गया। पार्ट बी देखते हैं। पार्ट बी में हमें क्या रहा है जी वन एटी सेवन। अब हम लिखेंगे prime factorization, या नहीं प्राइम फैक्टर लिखने सिंपल, prime factors of one eighty seven is equal to, यही काम जो यहाँ पे हमने किया, वन एटी सेवन को हम ऐसे लिखेंगे। अब देखें टू का टेबल इधर तो हमने स्टार्ट किया था, यहाँ पे टू से नहीं करेंगे हम थ्री से करेंगे। अब देखो यहाँ पे टू पे क्यों स्टार्ट किया था, क्योंकि लास्ट में इसका एक ऐसा नंबर था, इवन भी था और एक ऐसा नंबर था जिसपे हमारे पास टू का टेबल जाता है। लास्ट पे सेवन है जो कि ऑड नंबर है, तो डेफिनेटली टू का टेबल सेवन पे नहीं जाता, इसलिए यहाँ पर हम नहीं लेके जाएंगे। थ्री, थ्री को हम टेस्ट करते हैं, थ्री सिक्स ज़र एटी, थ्री सिक्स ज़र एटीन आएगा, एक बचेगा, सेवनटीन पे नहीं जाता थ्री का। इस पे हम अगर ले जाएं थ्री का, थ्री के बाद नहीं जाता हमारे पास, सेवन अलेवन का टेबल जाएगा। देख किसका जाएगा, अलेवन वन ज़र अलेवन। तो देखिए आप बात गौर से सुनिएगा, अलेवन वन ज़र अलेवन, तो हमारे पास अच्छा थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन और थ्री थर्टी, हाँ ठीक है, अलेवन वन ज़र अलेवन, पीछे कितने बचे सेवन, तो ये इधर जाके यानी अलेवन वन ज़र अलेवन जब किया तो सेवनटीन में से हमारे पास क्या हुआ, चले गए सेवन, तो अलेवन सेवन ज़र और सेवनटीन वन ज़र सेवनटीन। तो इस तरीके से हमारे पास क्या आ गया अलेवन इंटू सेवनटीन, और इसकी इंडेक्स नोटेशन भी यही होगी, इसकी index note T A T I index notation हमारे पास क्या होगी, अलेवन की, की पावर वन और सेवनटीन की पावर वन। तो इस तरीके से हमारे पास ये दो पार्ट जो है हमने कर लिए हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें, विश इसे उतार लें, इसको ज़रा रेज करना पड़ेगा। Student three thirty six part C है, इसी तरह लिख देंगे जैसे पीछे लिखा, prime factors of three hundred and thirty six is equal to, तो साइड पे मैं थ्री थ्री सिक्स का एलसीएम लूँगा क्योंकि लास्ट पे इवन नंबर है तो टू का टेबल जाता है, टू वन ज़र टू, थ्री में से टू गए वन, इधर आके ट्वेल्व बन गया, फिर टू सिक्स ज़र ट्वेल्व, पीछे कितना बचा एक बचा, इधर आके सिक्सटीन, टू एट ज़र सिक्सटीन, फिर टू एट ज़र सिक्सटीन और टू फोर ज़र एट, फिर टू का टू फोर ज़र एट, टू टू ज़र फोर, फिर टू का टेबल टू टू ज़र फोर, टू वन ज़र टू। अब टू का टेबल नहीं जाता, थ्री का जाएगा, थ्री सेवन ज़र ट्वेंटी वन एंड सेवन वन ज़र सेवन। तो फोर टाइम टू है, ये देखें जी एक दो तीन चार, फिर एक बार थ्री है और एक बार सेवन है। ये तो हमारे पास प्राइम फैक्टर हो गया इसके। अब बात आ जाती है इंडेक्स नोटेशन की। इंडेक्स नोटेशन को आपने सिंपल क्या करना है, लिख देना है। टू को एक बार लिखा, एक दो तीन चार, टू फोर टाइम है यानी बेस सेम है, एक्सपोनेंट ऐड कर दो, और थ्री की पावर वन, सेवन की पावर वन, क्योंकि ये आपस में एक एक बार है, और थ्री की पावर टू पे ऐड नहीं हो सकती क्योंकि बेसिस डिफरेंट है। अ, अभी हमारे पास पार्ट डी आ जाते हैं। पार्ट डी को देखें तो six hundred and thirty, six hundred and thirty है, तो हम क्या लिखेंगे, prime factors of six hundred and thirty is equal to six hundred and thirty का यूं एलसीएम लें, टू थ्री ज़र सिक्स और टू वन ज़र टू, थ्री में से टू चले गए, एक बचा टेन, टू फाइव ज़र टेन। अब टू का टेबल नहीं जाता, अब थ्री का टेबल लेके जाते हैं। देखें थ्री टेन ज़र थर्टी, थ्री टेन ज़र थर्टी हो गया, तो हमारे पास क्या बचा जी, एक बचा फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन। फिर देखिए हमारे पास थ्री थ्री ज़र नाइन, वन बचा फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन। अब फाइव का टेबल जाएगा, फाइव सेवन ज़र थर्टी फाइव एंड सेवन वन ज़र सेवन। तो हमारे पास टू एक दफ़ा है, थ्री टू टाइम है हमारे पास, फाइव वन टाइम है और सेवन। ये तो हमारे पास प्राइम फैक्टर हो गए। देन इंडेक्स नोटेशन की बात बारी आती है। उसने क्यों कहा था कि दोनों चीज़ों N O T A T I O N, उसने क्या कहा था कि भाई इंडेक्स नोटेशन में भी लिखो, टू की पावर वन होगी, थ्री की पावर टू होगी, फाइव की पावर वन, सेवन की पावर वन। तो यूँ हमारे पास इसकी इंडेक्स नोटेशन भी होगी। तो स्टूडेंट हमारे पास क्वेश्चन नंबर जो टू है कंप्लीट हो गया। वीडियो को पास करके उतारें। अभी हम क्वेश्चन थ्री की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन थ्री जो है हमारे पास स्टूडेंट, क्वेश्चन थ्री में कह रहा है कि find each of the following, मैंने शॉर्ट सा लिखा है क्वेश्चन, पूरी स्टेटमेंट है, find each of the following by using prime factorization, कि भाई इसको सॉल्व करना है prime factorization की हेल्प से। अच्छा ऐसा है कि सबसे पहले हम प्राइम फैक्टर फाइंड कर लेते हैं किसके, प्राइम फैक्टर्स ऑफ वन सेवन सिक्स फोर के पहले प्राइम फैक्टर फाइंड करते हैं वन सेवन सिक्स फोर के, क्योंकि लास्ट में फोर है तो टू का टेबल जाता है, टू एट ज़र सिक्सटीन, सेवनटीन में सिक्सटीन चले गए, इधर वन बचा आगे लगा दो, टू एट ज़र सिक्सटीन, फिर टू टू ज़र फोर, फिर देखिए जी टू फोर ज़र एट, टू फोर ज़र एट, टू वन ज़र टू। अब हमारे पास टू का टेबल नहीं जाता, लेट्स ट्राई थ्री, थ्री वन ज़र थ्री, कितना बचा जी, वन बचा, फोर्टीन बन गया, थ्री फोर ज़र ट्वेल्व, टू बचे ट्वेंटी वन बन गया, थ्री सेवन ज़र ट्वेंटी वन। फिर हमारे पास थ्री की बारी है, थ्री फोर ज़र ट्वेल्व, टू बचे ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन ज़र, फिर अब किसकी बारी है, सेवन की, सेवन सेवन ज़र फोर्टी नाइन एंड सेवन वन ज़र सेवन। तो इसके जो प्राइम फैक्टर स्टूडेंट हमारे पास आ गए, टू आ गया, टू आ गया, थ्री आ गया, थ्री आ गया और सेवन और सेवन। ये तो उस, इसके हमारे पास क्या आ गया, प्राइम फैक्टर, प्राइम फैक्टर। उसने क्या कहा है हमें कि इसके क्या फाइंड करो, फाइंड ईच ऑफ, यानी इनको सॉल्व करना है और इनके prime factorization की हेल्प से, ठीक हो गया। इसको थोड़ा सा इंडेक्स नोटेशन में भी एक बार लिख लूँ, इंडेक्स नोटेशन, अगर इसमें इंडेक्स नोटेशन में लिखूँ तो टू की पावर टू, थ्री की पावर टू, टू, सेवन की पावर टू, इन सारों की पावर टू टू आ गई है। तो अब मैं क्या करता हूँ कि ये नाउ आपने लिखना है जी नाउ वन सेवन सिक्स फोर, हो सकता है आपको टीचर्स डायरेक्ट जो है ये लिख के इसके आगे, यानी कि इसी तरह जैसे वो यूँ डायरेक्ट आपको ये लिखे, क्वेश्चन के बाद यूँ लिख दे, लेकिन आप एक से ज़्यादा मेथड से कर सकते हैं। क्वेश्चन को हमेशा स्टेप वाइज किया जाए तो वो ना सिर्फ बंदे का कंसेप्ट बिल्ड होता है बल्कि क्वेश्चन को रट्टा मारने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। ये इस तरीके है से था ना, तो अब क्योंकि ये देखें इसके सारे जो रोटेशन आ गई है, ये आ गई है, तो अब हम ऐसा करते हैं कि इस तरफ भी इसका स्क्वायर रूट डाल देंगे। आपने स्क्वायर रूट में, यानी ये इसी तरह इसकी इक्वल है, क्यों कि ये जो वन सेवन सिक्स फोर है ये सारे के सारे इसके प्राइम फैक्टर है ना, तो हम इसके प्राइम फैक्टर लिख देते हैं। अब देखें इसकी टू की पावर टू, थ्री की पावर टू, सेवन की पावर टू और ऊपर स्क्वायर रूट बिल्कुल ऐसे ही लगा दें। अब आप चाहें तो डायरेक्ट इसी यहाँ पर ही सारों को ऐसे का, काट दें या यूँ लिखें टू थ्री सेवन की होल पावर जो है वो टू है और ऊपर इसके क्या स्क्वायर रूट है। अब देखें कि इसकी पावर टू, इसकी पावर टू, इन सारों की पावर टू टू थी, तो इसको मैंने कॉमन करके होल पावर लिख दी। इससे क्या हुआ, ये कट गया, फिर मेरे पास पीछे क्या बचा, टू बचा, थ्री बचा और सेवन बचा। इनको जब मैं मल्टीप्लाई करता हूँ टू थ्री ज़ार सिक्स, सिक्स सेवन ज़ार फोर्टी टू, तो ये तो पीछे इसी तरह आपने हर स्टेप में लिख लेना है, या हर स्टेप में नहीं भी लिखते तो लास्ट स्टेप में बेशक लिख दें तब भी ठीक है। लकीर का फ़कीर बिल्कुल भी आपने नहीं बनना। मेन चीज़ होती है कि इसमें अब लास्ट में लिख रहा हूँ, एक बीच में मैंने छोड़ दिया, one seven six four is equal to forty two, बस इतना सा सवाल है, सवाल कंप्लीट हो गया। वीडियो को पास करके स्क्रीनशॉट लें। नेक्स्ट हम इसके पार्ट बी की तरफ चलते हैं। अच्छा, जो पार्ट बी है five hundred and seventy under root five hundred and seventy six, prime factor हम निकाल लेते हैं सबसे पहले जी, prime F A C T O और फैक्टर्स ऑफ five hundred and seventy six. इसको अब हम फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स के प्राइम फैक्टर निकालते हैं, तो ये देखिएगा जी five hundred and seventy six, two का टेबल इस पर जाएगा, क्यों जाएगा, क्योंकि लास्ट में इवन नंबर है। टू टू ज़र फोर, टू टू ज़र फोर, यानी फाइव में से फोर चले गए, एक बच गया, कितना हो गया सेवनटीन, टू एट ज़र सिक्सटीन, एक बच गया इधर, टू एट ज़र सिक्सटीन, फिर टू की बारी, टू वन ज़र टू, टू टू ज़र फोर, सॉरी टू फोर ज़र एट, टू फोर ज़र एट, फिर टू की बारी, टू सेवन ज़र फोर्टीन, टू टू ज़र फोर, टू थ्री ज़र सिक्स, एक बचा, टू सिक्स ज़र ट्वेल्व, यानी टू थ्री, टू थ्री ज़र सिक्स, सेवन में से सिक्स चले गए, एक बचा, ट्वेल्व हो गया, तो टू सिक्स ज़र ट्वेल्व, फिर टू, टू वन ज़र टू, थ्री में से टू चले गए, एक बचा, कितना बन गया सिक्सटीन, टू एट ज़र सिक्सटीन, फिर टू, टू नाइन ज़र एटीन, थ्री थ्री ज़र और थ्री वन ज़र। तो ये सारे एक दो तीन चार पाँच छः, यानी सिक्स टाइम टू है, मैं लिख दूंगा सिक्स टाइम, एक दो तीन चार पाँच छः, टू टाइम थ्री है, वन टू। अब देखें, अब इंडेक्स नोटेशन में लिखना चाहें तो लिख भी दें, मैं एक एडिशनल काम कर देता हूँ इंडेक्स नोटेशन के भी, चलो आपको समझ आती रहे, ठीक है। इंडेक्स नोटेशन में मैं लिख देता हूँ, आगे जाके भी मैंने लिखना है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गया और थ्री की पावर टू हो गई, इस तरह भी लिख सकते हैं। अगर ये ना लिखें तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। अब दोबारा ये लिखें जी, five seven six is equal to under root, ऐसे ये सारे फैक्टर्स के बीच में लिख लें। कितने टाइम टू था, एक दो तीन चार पाँच छः, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और टू टाइम क्या आ गया, थ्री आ गया। अच्छा, एक तो यही कि इसी तरह लिखा रहने दे तब भी ये सॉल्व हो जाएगा। कैसे कि मैं थोड़ा सा ये बताता हूँ, ये कि टू की पावर सिक्स है ना, तो सिक्स को मैं टू की पावर थ्री इंटू टू लिख लूँ और थ्री की पावर टू लिख लूँ। स्क्वायर रूट तो इन, इन पे पहले ये दोनों ऐसे कट जाएंगे। देखो टू की पावर थ्री इंटू थ्री, टू की पावर थ्री मतलब टू, दो को तीन बार लिखें आ, और तीन ये टू है, ठीक है, तो टू टू ज़र फोर, फोर टू ज़र एट, एट थ्री ज़र ट्वेंटी फोर, ऐसे आ जाएगा। नहीं तो अब क्योंकि जब भी एक चीज़ याद रखिएगा, इसमें बेशक ये रहने दे, इसको मैं हटा ही देता हूँ, आप कंफ्यूज ना हो, इसको मैं निकाल देता हूँ। अब हमने क्या किया, ये जो इसके प्राइम फैक्टर थे इसको इसी तरह फाइव सेवेंटी सिक्स, क्योंकि ये सारे इसके प्राइम फैक्टर हैं तो उसमें हमने प्राइम फैक्टर डाल दी, क्योंकि उसने क्या कहा था कि prime factorization की हेल्प से सॉल्व करें। अब आपने इसके ग्रुप बना लेने, ये देखें ऐसे लाइन इन दो दो के ऊपर लगा लेनी है। दो दो के ऊपर क्यों लगा लेनी है, क्योंकि ये स्क्वायर रूट है, जब भी स्क्वायर रूट होता है तो वो स्क्वायर से कटता है। अब देखें मैंने टू लिखा, ये टू की पावर वन और वन कितनी हो गई, टू हो गई। इसी तरह इस ये जो पेयर बना था इसकी पावर वन और वन टू हो गई। इसी तरह ये जो पेयर है इसकी पावर वन और वन टू हो गई। इसी तरह ये जो पेयर है इसकी पावर क्या होगी, टू होगी, और ऊपर आपने ऐसी इसके ऊपर स्क्वायर रूट लगा लिया। अब क्या है कि इनके स्क्वायर से ये हमारे पास क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, इसलिए हमने इन सारों की पावर टू की, की फॉर्म में लिखी थी। अब चाहें तो जिस, जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में लिखा था कि होल की पावर टू लिख के काट दे तब भी ठीक है, इसी तरह काट दे तब भी ठीक है। टू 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 और थ्री। अब देखो टू टू ज़र फोर, फोर टू ज़र एट, एट थ्री ज़र ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर जो है ये हमारे पास आंसर आ गया। एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताऊँ, ये जो ट्वेंटी फोर है ना, ये फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का क्या है, स्क्वायर रूट है, यानी ट्वेंटी फोर को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करो तो फाइव सेवेंटी सिक्स बनता है। तो इस तरीके से हमारे पास क्वेश्चन जो है पार्ट बी भी हो गया। वीडियो को पास करें, ये उतारें, हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं।
तो स्टूडेंट पार्ट आ गया जी थ्री। इसी तरह लिख देंगे prime factors, prime factors of three three seven six, और सॉरी फाइव, क्या है फाइव है, चेक कर लेते हैं कहीं सिक्स तो नहीं, फाइव है, ठीक है। अब इसके क्या निकालूंगा मैं, इस तरह एलसीएम लेके प्राइम फैक्टर निकाल लेता हूँ। क्या है थ्री थ्री सेवन फाइव है, थोड़ा दूर इसलिए लिखा ताकि फैक्टर ज़्यादा है तो इसमें आ जाए। देखिए जी थ्री का टेबल जाएगा, थ्री वन ज़र थ्री, थ्री वन ज़र थ्री, थ्री टू ज़र सिक्स, यानी थ्री का टेबल टू टाइम मल्टीप्लाई करो सिक्स होते हैं, तो इसका मतलब है सिक्स सेवन में से उड़ जाएंगे, पीछे बच जाएगा एक, आगे लगा दो थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन। फिर देखिए हमारे पास थ्री का टेबल ट्राई करते हैं, थ्री थ्री ज़र नाइन, तो पीछे कितने बचेंगे अलेवन में से, ये अलेवन है, ये क्या है थोड़ा दूर लिख दिया मैं, क्या है हमारे पास अलेवन है, तो थ्री थ्री ज़र नाइन, अलेवन में से नाइन के दो, इधर दो में छोटा सा लगा लेता हूँ टू, तो ट्वेंटी टू, थ्री सेवन ज़र ट्वेंटी वन, तो क्या था ट्वेंटी टू में से ट्वेंटी वन चले गए, एक बचा फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन। अब देखें थ्री का टेबल नहीं जाएगा, फाइव का टेबल जाएगा, क्यों कि थ्री का टेबल इस पर नहीं जाता। फाइव सेवन ज़र थर्टी फाइव, अब देखिए थर्टी सेवन में से थर्टी फाइव चले गए, दो बचे ट्वेंटी फाइव, तो फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी, अच्छा थ्री का टेबल जाता है, सॉरी थ्री का टेबल जाता है। देखिए थ्री वन ज़र थ्री, थ्री टू ज़र सिक्स, सेवन में सिक्स गए एक बच्चा फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन। अब फाइव की बारी है, फाइव टू ज़र टेन, फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव का टेबल फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी फाइव और फाइव वन ज़र फाइव। अच्छा एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बताऊँ, पीछे जो हमने क्वेश्चन किए तो उसमें हमेशा आप देखिएगा कि जितने भी अगर क्योंकि यहाँ पर ना तो क्वेश्चन नंबर वन का यहाँ पे कोई वैल्यू लिखी है, जैसे यहाँ पे थ्री लिखा है ना, उधर कुछ भी नहीं लिखा ना, वन और टू दोनों में कुछ नहीं लिखा। तो याद रखिएगा कि अगर यहाँ कुछ ना लिखा हो तो इसका मतलब स्क्वायर रूट है, ये क्यूब है, तीन है तो क्यूब रूट है। जब भी स्क्वायर रूट होगा तो उसके जितने भी प्राइम फैक्टर आएंगे, चाहे टू आए चाहे थ्री आए चाहे फाइव आए, जो आए वो हमेशा इवन में आएंगे, या तो टू होंगे या फोर होंगे या सिक्स होंगे या एट होंगे, इस तरह। अगर यहाँ पर थ्री लिखा हुआ है तो आप हमेशा याद रखिएगा कि अगर थ्री है तो जो भी प्राइम फैक्टर होगा, जैसे यहाँ पे थ्री से स्टार्ट हुआ तो इसका मतलब है कि थ्री थ्री टाइम आएगा। नेक्स्ट स्टार्ट हुआ फाइव, तो आपको पता होना चाहिए कि फाइव भी थ्री टाइम ही आएगा, यानी फाइव का फाइव के भी थ्री आएंगे। क्यों? कि क्यूब से क्यूब रूट कैंसिल होता है, इसलिए जो भी फैक्टर होते हैं अगर यहाँ थ्री है तो वो थ्री के मल्टी या तो थ्री होंगे फैक्टर, जैसे यहाँ पे थ्री है तो थ्री थ्री टाइम है, या थ्री अगर थ्री टाइम ना होता तो अगली बारी थी सिक्स, थ्री जो होता वो सिक्स टाइम होता, ठीक है, यानी एक ऐसा होता जो थ्री का मल्टीपल होता या नाइन टाइम थ्री होता। अच्छा तो ये हमारे पास, अच्छा इस पर स्क्वायर रूट तो नहीं डालते होते ना, ये हमारे पास आ गया इसके जी थ्री है, थ्री है, थ्री है, फाइव फाइव फाइव। तो अब देखें इन सारों की पावर कितनी हो जाएगी, यानी थ्री की पावर थ्री हो जाएगा, यानी ये इंडेक्स नोटेशन की शक्ल में लिख दिया, थ्री हो गया। अच्छा अब देखें यहाँ हम लिख देंगे थ्री, इसको लिखते हैं क्वेश्चन को दोबारा ऐसे ही सेवन फाइव इक्वल, अब ये जिस क्यूब रूट डाला, ये जो क्यूब है इसी तरह आ गया, इसके बीच में ये जितने हैं आपके फैक्टर वो डाल दें पहले, फाइव को थ्री टाइम लिखें। अब ये देखें जी ये स्क्वायर रूट से बाहर चला गया, इसको स्क्वायर रूट एक्सटेंड कर दें। अब देखें थ्री की पावर कितनी होगी, एक दो तीन थ्री, फाइव की पावर क्या होगी थ्री, इनके बाहर क्या है क्यूब रूट है, तो इन दोनों क्यूब से क्यूब रूट कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास पीछे क्या बचेगा थ्री और फाइव, थ्री फाइव सर कितना हो जाएगा जी फिफ्टीन। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो थ्री डबल थ्री सेवन फाइव का क्यूब रूट है आ, उसका फिफ्टीन है, यानी फिफ्टीन को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करोगे तो यही वैल्यू आएगी। यानी अभी कैलकुलेटर लें, फिफ्टीन को अगर हम थ्री टाइम मल्टीप्लाई करें, fifteen multiply by fifteen multiply by fifteen, तो हमारे पास डबल थ्री सेवन फाइव ही आता है। तो ये हो गया जी हमारे पास part C. Let's move towards part D. अच्छा पार्ट आ गया जी हमारे पास डी थ्री और कितना है जी वन सेवन टू एट है, वन सेवन टू एट है। तो इसी तरह लिख देंगे जी प्राइम फैक्टर्स ऑफ, मार्कर की इंक जो है कम हो रही है, दूसरा उठा लेते हैं, of prime factors of one seven two eight is equal to one seven two eight का इधर एलसीएम लेंगे जी, वन सेवन टू एट के प्राइम फैक्टर निकालने के लिए वन सेवन टू एट ही देख लेते हैं क्वेश्चन में, yes one seven two eight ज़र सिक्सटीन, वन बचा, इधर ट्वेल्व हो गया, टू सिक्स ज़र ट्वेल्व, टू फोर ज़र एट, यानी टू का टेबल एट पे फोर टाइम जाता है। अब टू का टेबल एट पे फोर टाइम जाता है, टू का टेबल सिक्स पे थ्री टाइम, टू का टेबल फोर पे टू टाइम, फिर टू की बारी है, टू का table two time, two to ज़र फोर, टू वन ज़र टू, थ्री में से टू चले जाएंगे, टू वन ज़र टू होता है ना, तो इसका मतलब है तीन में से दो जाएंगे, एक बचेगा, टू सिक्स ज़र ट्वेल्व, फिर टू, टू टेन ज़र ट्वेंटी, पीछे टू टेन ज़र ट्वेंटी होगा तो एक बचेगा सिक्सटीन, टू एट ज़र सिक्सटीन, टू फाइव ज़र, टू फोर ज़र, टू टू ज़र, टू सेवन ज़र, अब थ्री, थ्री नाइन ज़र ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़र नाइन एंड थ्री वन ज़र थ्री। अब इसमें ए, देखें तो हमारे पास क्या क्या आए, एक दो तीन चार पाँच छः। जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि अगर कोई प्राइम फैक्टर से कोई भी क्वेश्चन उसका स्टार्ट हुआ है, जैसे इसके प्राइम फैक्टर टू से स्टार्ट हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो वो जितने भी आएंगे वो थ्री या तो थ्री होंगे या थ्री के मल्टीपल में होंगे। अब देखें क्योंकि बाय क्यूब रूट है तो स्टार्ट टू से हुआ तो पिछ-, एक दो तीन, पिछले वाले क्वेश्चन में थ्री से स्टार्ट हुआ था तो थ्री थ्री टाइम आया था, ये टू टू से स्टार्ट हुआ तो टू जो है थ्री टाइम तो नहीं आया, अगर थ्री टाइम नहीं आया तो नेक्स्ट फिर देखो सिक्स टाइम आया, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि थ्री का मल्टीपल में फैक्टर हमेशा आएंगे। अब दे, नीचे देखें थ्री, एक दो तीन, थ्री टाइम आया। अगर इस टाइप का क्वेश्चन हो, बाहर क्यूब रूट हो और आपका, आपके फैक्टर फाइव हो या टू हो या एट हो, थ्री का मल्टीपल ना हो, तो इसका मतलब है आपने कहीं ना कहीं मिस्टेक की, ठीक है। तो अब हमारे पास आ, क्या आ जाएगा, इसको हम दोबारा लिख देंगे three into one seven two eight equal, आगे इसी तरह ये क्यूब रूट लिख दें, आपके एक दो तीन चार पाँच छः, देखिए थ्री और सॉरी टू, टू दो तीन चार पाँच छः, फिर एक दो तीन। अब देखें one two three one two three, ऐसे ये वन वन पावर है। अब इसका ना हम थ्री थ्री का ग्रुप बनाएंगे, पेयर बनाए, ग्रुप यानी थ्री थ्री के पेयर में चेंज कर इन्हें जोड़ लेंगे, इसलिए ताकि आसानी से कटिंग हो जाए। अब देखो टू की पावर थ्री यानी इस ग्रुप की पावर थ्री, फिर इस ग्रुप टू की पावर थ्री, फिर इस थ्री वाले ग्रुप की बारी, इसकी पावर भी देखो थ्री और ऊपर इसके क्या है क्यूब रूट है। तो ये तीनों जो क्यूब रूट हैं क्यूब रूट से कैंसिल। अच्छा एक और है कि ये जो पूरे का पूरा कटेगा, यानी कि ये जो है ये पूरा कटता है, यानी ये जो लाइन सी है और ये क्यूब है ये दोनों कटते हैं। ये ना हो कि ये सोचते रहें कि कौन सा कट, थ्री कटा है तो ये बाकी किधर गया, या ये कटा है तो ये थ्री किधर गया। टू टू और थ्री, टू टू ज़र फोर, फोर थ्री ज़र ट्वेल्व। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास अगर वन सेवन टू एट आएगा, ट्वेल्व को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करने से हमारे पास वन सेवन टू एट आता है, वन सेवन टू एट आता है, यानी ट्वेल्व को अगर आप थ्री टाइम मल्टीप्लाई कर देते हैं वन सेवन टू एट आता है। तो इस तरह हमारे पास स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर जो थ्री है उसके सारे पार्ट हो गए। वीडियो को पास करके उतारें, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर जो फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर में उसने यही समझे कि जो पहले हम क्वेश्चन हल करते आ रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री की हम बात करें या टू की बात करें, तो उनमें कुछ ना कुछ हम सॉल्व करते थे, फिर जाके एक स्टेज पर पहुंचते थे। यानी इस तरह की इंडेक्स नोटे, ये इंडेक्स नोटेशन में लिखा हुआ है, ये, ये वैल्यू इंडेक्स नोटेशन में लिखी हुई है, किसकी, इस वैल्यू के प्राइम फैक्टर निकालने के बाद इसकी इस तरह एज इंडेक्स नोटेशन में लिखी हुई है। तो ये हम पहले सॉल्व करके ये निकालते थे, उसने हमें थोड़ा बहुत सॉल्व करके दे दिया, जानबूझ के यानी कन्फ्यूजन पैदा करने के लिए दे दिया। और कह रहा है कि आप क्या करें कि किधर गया जी फाइंड वाला काम क्या हो गया, चलें Given that the prime factorization of nine eight zero one is three की पावर फोर इंटू अलेवन की पावर टू, फाइंड स्क्वायर रूट nine eight zero one के नाइन एट ज़ीरो वन का जो स्क्वायर रूट है, यानी कि इसको हमने क्या करना है, सॉल्व करना है इसके, तो और कह रहे हैं कैलकुलेटर को यूज़ नहीं करना, ठीक है जी, हम नहीं करते कैलकुलेटर को यूज़ जी, हम आपको अब क्या करेंगे, ये लिखा है जी हमारे पास नाइन एट ज़ीरो वन इक्वल लगाए। अब क्योंकि इस ये जो वैल्यू है ये नाइन एट ज़ीरो वन जो है नाइन एट ज़ीरो वन कह रहा है कि वो ये थ्री की पावर फोर इंटू अलेवन की पावर टू की इक्वल है, यानी एक सेकेंड हम एक स्टेप इधर यही इधर लिख लें गिवन, बल्कि आप ऐसे देखें given that, given that nine eight zero one is equal to three power four and eleven की पावर टू, ये हमें उसने गिवन दिया हुआ है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, ये लिखें जी nine eight zero one is equal to, अब इसके बीच में ना ये वैल्यू लिख लें थ्री की, क्योंकि ये इसकी इक्वल है तो लाजिम बात है यहाँ ये वैल्यू लिखी हुई है, इस वैल्यू की जगह ये वाली वैल्यू पुट कर दें टू इलेवन की पावर टू। अब इसका एक और मैं आसान आपको मेथड बता दूँ। अब ये देखें जी, आप देखें थ्री की पावर फोर अलेवन की पावर थ्री की पावर फोर मल्टीप्लाई बाय अलेवन की पावर टू। अब देखिए इसके ऊपर मैंने स्क्वायर रूट नहीं लिखा, जो स्क्वायर रूट होता है ना उसकी वैल्यू होती है वन बाय टू। स्क्वायर रूट की वैल्यू क्या होती है वन बाय टू, तो इस वैल्यू के साथ वन बाय टू इधर भी मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि एक्स पावर है तो पावर लाजमी बात है मल्टीप्लाई हो जाएगी। यानी ये स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट की वैल्यू वन बाय टू होती है, इसलिए इसके ये थ्री की पावर फोर के ऊपर भी स्क्वायर रूट है, अलेवन की पावर टू के ऊपर भी स्क्वायर रूट है, इसलिए इस स्क्वायर रूट की जो वैल्यू है थ्री की पावर फोर से भी मल्टीप्लाई हो जाएगी, अलेवन की पावर टू से भी मल्टीप्लाई होगा। ये कट गया, ये टू टू ज़र फोर, तो थ्री की पावर कितनी आ गई है टू, और अलेवन की पावर यानी वन आ गई तो अलेवन वन ज़र अलेवन। थ्री की पावर टू का मतलब है थ्री कितने टाइम है, टू टाइम है, थ्री टू टाइम है, और अलेवन थ्री थ्री ज़र नाइन, नाइन अलेवन ज़र नाइन्टी नाइन। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो पीछे आपके पास वैल्यू आ रही है नाइन एट ज़ीरो वन, वो आ, क्या है, स्क्वायर रूट है नाइन नाइन नाइन्टी नाइन का, कि अगर आ, आप सिर्फ टेस्ट करने के लिए, उसने कहा था कैलकुलेटर यूज़ ना करें, मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि भाई सिर्फ आपको बताने के लिए कि आप सिर्फ टेस्ट करने के लिए, अदरवाइज़ ये सारा कैलकुलेटर में नहीं हुआ, ये एज अ मैनुअल मैंने सॉल्व किया, तो इसलिए मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि नाइन्टी नाइन को मल्टीप्लाई करें तो नाइन एट ज़ीरो वन ही आता है। इस तरह कर लें या nine nine eight ninety nine multiply by ninety nine आप मैनुअल कर लें। तो वीडियो को पास करके ये उतार लें, क्वेश्चन फोर हो गया, नेक्स्ट हम क्वेश्चन फाइव की तरफ मूव करेंगे।
स्टूडेंट बिल्कुल जो क्वेश्चन नंबर फोर की बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन नंबर फोर था वो क्योंकि स्क्वायर रूट की शक्ल में था, ये क्यूब रूट की शक्ल में क्वेश्चन दे दिए, कह रहा है given that the prime factorization of 21,952 is 2 की पावर सिक्स एंड सेवन की पावर थ्री जो है, अ, कह रहा है कि फाइंड ये जो क्यूब रूट है इसका 21,952 का कैलकुलेटर को यूज़ किए बगैर। बिल्कुल जो पहले वाला क्वेश्चन किया था उसी तरह, इसलिए मैंने जल्दी से लिख लिया ताकि कम टाइम में चीज़ समझ आ जाए। यही वैल्यू मैंने इधर लिखी, गिवन दैट में मैंने, मैंने बता दिया कि जो स्क्वायर रूट के अंदर है वो इसकी इक्वल है दोनों तरफ, यानी इसके इस तरफ भी क्यूब रूट ले लिया, इस तरफ भी क्यूब रूट ले लिया। अब ये देखें ये वाली वैल्यू मैंने ऐसे ही लिख दी। अब क्योंकि उधर पिछले वाला क्या था कि यहाँ कुछ भी वैल्यू नहीं थी तो मैंने उसके पावर को मैंने वन बाई टू से मल्टीप्लाई किया था। अब क्योंकि ये क्यूब रूट है इसलिए क्यूब रूट का मतलब होता है वन बाय थ्री, तो इसलिए ये वन बाय थ्री से इसका वो मल्टीप्लाई कर दो। क्यों, स्क्वायर अगर कुछ भी ना हो तो उसकी वैल्यू होती है वन बाय टू, लेकिन क्योंकि यहाँ क्यूब रूट है थ्री है तो इसलिए इसकी जो ये वैल्यू होती है क्यूब रूट की वो वन बाय थ्री होती है, इसलिए वन बाय थ्री इस टू की पावर सिक्स से भी मल्टीप्लाई होगा और वन बाय थ्री ये जो क्यूब रूट की वजह से वो सेवन की पावर थ्री से भी मल्टीप्लाई होगा। कट गया, थ्री का टेबल टू टाइम, देखिए टू की पावर टू, ये देखो सेवन, सेवन आ गया, तो सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, तो इस तरह हमारे पास ट्वेंटी एट आ गया। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अ, अब हम चलेंगे जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीडियो को पास करके उतार लें। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर हम बात करें तो उसमें वो कह रहा है कि जो हमारे पास अंडर सिक्सटी सिक्स एक वैल्यू उसने दे दी पार्ट वन, कह रहा है estimate the value, यानी कि इसमें हमने कंसेप्ट इस्तेमाल करना है एस्टिमेशन का और उसको सॉल्व करना है। जैसे कि हमारे पास ये क्योंकि स्क्वायर रूट है सिक्सटी सिक्स है, अगर हम इसको स्क्वायर रूट लें तो एट पॉइंट समथिंग आ जाता है, तो हमने एक होल नंबर की शक्ल में अगर इसका आंसर लिखना है तो ये देखें अगर हम टू का स्क्वायर लेते हैं तो वो फोर आ जाता है, थ्री का स्क्वायर लो तो वो कितना होता है जी नाइन आता है। इसी तरह आप आगे चलते हैं एट का स्क्वायर लेते हैं तो सिक्सटी फोर आ जाता है और अगर नाइन का स्क्वायर लें तो एटी वन आ जाता है, जो कि इससे बड़ा है, इसको तो आप भूल जाए। ये जो सिक्सटी फोर है that is very close to sixty six है, तो हम इसे लिख सकते हैं कि जो 66 है that is approximately equal to 64, यानी 64 है तो नहीं लेकिन अप्रॉक्सीमेटली 60 अंडर रूट 64 और 64 का स्क्वायर रूट एक दूसरे के बहुत करीब है। इसलिए अब अगर 64 का आप स्क्वायर रूट लेते हो, यानी कैसे, अगर मैं यूँ लिख दूँ 8 का स्क्वायर तो क्या आ जाएगा मेरे पास 8। तो इस तरीके से हमारे पास जो 64 है या 66 है दैट इज़ अप्रॉक्सीमेटली 64 की इक्वल है और 64 का स्क्वायर रूट क्या है 8 है। तो ये एस्टिमेटेड एक आंसर इस तरीके से निकाला जाता है। अब अगला इसी का पार्ट बी की अगर बात करें दैट इज़ अंडर रूट एटी। अगर हम 80 की बात करें तो देख सकते हैं 80 is very close to 81, 81 क्योंकि uh, जो है uh, एक परफेक्ट स्क्वायर है, तो इसलिए हम क्या करेंगे दैट इज़ अप्रो आ, ये एटी है, सॉरी ये एटी जो है is very close to eighty one one, तो इसलिए हम क्या करेंगे that is approximately equal to हमारे पास क्या आ जाएगा एटी वन के एटी, यानी कि हमने इसमें ये देखना होता है कि इसके करीब तरीन जो परफेक्ट स्क्वायर है वो कौन सा है वो लिखना होता है। तो अब जैसे नाइन का स्क्वायर है ना, तो नाइन का जब स्क्वायर लेते हैं तो ऐसे काट के क्या आ जाता है, नाइन आ जाता है। तो नाइन का स्क्वायर रूट जब हम लेते हैं तो हमारे पास एटी वन का, आप चाहें तो ऐसे लिख कर यूँ लिख दें, ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे पास उसने हमें दे दिया जी two hundred and eighteen, two hundred and eighteen और ऊपर उसने हमें क्या दे दिया, क्यूब रूट ले दिया। अब क्यूब, जैसे यहाँ पे स्क्वायर की हम बात कर रहे थे, यहाँ पे क्यूब है तो क्यूब रूट की, क्योंकि ये स्क्वायर रूट था। तो इसी तरीके से यानी कि जैसे हमने यहाँ पे बात की थी टू के स्क्वायर की, तो यहाँ पे अगर हम टू का क्यूब देखें तो टू का क्यूब एट होता है, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता है, फोर का क्यूब क्या होता है जी सिक्सटी फोर होता है। इसी तरह आप चले जाएं तो जो सिक्स के क्यूब की हम बात करें तो वो टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन होता है। सिक्स का क्यूब हमारे पास क्या होता है, टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन। तो अब हमारे पास टू हंड्रेड जो सिक्सटीन है that is very close to two hundred eighteen. तो इसका मतलब ये हुआ कि हम इसके लिख सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन और इसका यहाँ क्यूब ले ले। अब टू हंड्रेड सिक्सटीन क्या है, सिक्स की पावर थ्री की इक्वल है, तो आप लिख लें सिक्स की पावर थ्री और ऊपर इसका जैसे क्यूब रूट है, क्यूब रूट से क्यूब से क्यूब रूट कैंसिल, तो सिक्स इसका क्या आ जाएगा आंसर। ये पार्ट क्या था, सी था। अभी हम बात करें अगर पार्ट डी की, तो जो पार्ट डी है थ्री सेवन थ्री सेवन थर्टी और वो भी क्या है क्यूब रूट में, यस क्यूब है और क्या है सेवन हंड्रेड एंड थर्टी, ठीक है सेवन हंड्रेड थर्टी है। अब seven hundred thirty is very close to seven hundred and twenty nine, ठीक है सेवन हंड्रेड एंड क्या है ट्वेंटी नाइन की इक्वल होता है। अगर आप आ, ये अब हमारे पास आ जाएगा जी सेवन का आई थिंक क्यूब आ जाएगा, सेवन सेवन और सेवन, और नहीं सेवन का तो सॉरी ये आएगा ट्वेंटी सेवन का, twenty seven twenty seven twenty seven cube root है नाइन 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 का, सॉरी नाइन का। ये हमारे पास क्या आता है नाइन क्यूब, यानी इसका आ, इसी तरह नाइन का अगर क्यूब लो तो वो सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन आ जाता है, ठीक है। तो हम इसके करीब जो है देखिए नाइन का अगर क्यूब, आ, ये क्यूब इधर क्यूब था, ठीक है जी, ये देखिए क्यूब लगा दिया, क्यूब से क्यूब रूट कैंसिल, यानी seven twenty nine is very close to seven thirty, that is क्यूब ऑफ 9, क्योंकि जैसे परफेक्ट स्क्वायर था इसी तरह क्यूब जो था, अगर क्यूब किसी नंबर का लेने से 729 बनता है जो कि 9 का क्यूब है, तो इसलिए हमने 730 को 729 में लिख दिया। That are 730 and 729 are very close to each other, approximately जो है एक दूसरे के करीब होते हैं। तो इसलिए हमारे पास 9 जो है इसका आंसर आ जाएगा, यानी 3 730 का। तो ये एक अप्रोक्सीमेशन का कंसेप्ट को इस्तेमाल करते हुए ये हमने कंप्लीट करना था। तो ये हमारा जो क्वेश्चन है कंप्लीट हो गया। वीडियो को पास करके जो उतार लें। अब क्वेश्चन नंबर 8 में कह रहा है कि हमारे पास एक फ़ोटो फ्रेम है और जो फ़ोटो फ्रेम है वो एक स्क्वायर शेप में है। अगर स्क्वायर शेप में फ़ोटो फ्रेम तो उसका हमें उसने एरिया दे दिया है। Area of a square photo frame is equal to 250 centimetre square. यानी स्टेटमेंट लिखी हुई है, मैं पढ़ के बता दूँ। Area of square photo frame is 250 centimeter square. Find the perimeter of a photo frame leaving your answer correct to 1 dp, that is deci decimal place. कि भाई area of square photo frame जो है उसने हमें दे दिया 250 सेंटीमीटर स्क्वायर है। पैरामीटर कह रहा है कि फाइंड करना है, और पैरामीटर कह रहा है फाइंड करना है कोई वन decimal place में हमने लिखना है। तो हमने क्योंकि ये स्क्वायर की बात हो रही है तो हमने एरिया ऑफ स्क्वायर का लाजमी बात है, हम फार्मूला लगा देंगे। एरिया ऑफ अगर स्क्वायर का हम देखें, एरिया ऑफ स्क्वायर हमारे पास क्या होता है, एल स्क्वायर, यानी एल एल मल्टीप्लाई बाय, यानी स्क्वायर एक ऐसी शेप होती है जिसकी सारी साइड आपस में इक्वल होती है। एरिया उसने हमें दे दिया है, एरिया उसने हमें कितने दे दिया, 250 centimetre square is equal to जैसे एल स्क्वायर। अब हमने क्या करना है, इधर भी स्क्वायर रूट ले लें, इधर भी स्क्वायर रूट ले लें। अब एल क्योंकि हम हम लेंथ फाइंड कर लें, length of each side find कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हमने सिंपल इसका क्या करना है कि स्क्वायर रूट ले लेते हैं। हमारे पास क्या है जी, 250 का स्क्वायर रूट लेना है। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, fifteen point eight one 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 ऐसे लिखा, 15.811 है, ठीक है। बस 3 डिजिट बहुत है क्योंकि मैं दो, दो डिजिट लिखने हैं। सेंटीमीटर स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट गया और इधर कट गया तो एल आ गया। तो इधर मैं लिखूंगा length of each side of square photo frame, square photo frame is equal to 15.81, 15.81 centimetre और करेक्ट टू 1 डीपी, यानी 1 decimal place तक मैंने point correct to 2 decimal place, यानी मैंने क्या किया, 2 decimal place तक इसकी लेंथ लिखी। अब बात आ जाती है जो उसने कहा था कि फाइंड करो क्या, perimeter. तो देखिए perimeter जो है वो बहुत आसान सा है, इतना मुश्किल नहीं है।
मीटर जो है, पेरीमीटर का फार्मूला होता है four L, perimeter of square, यानी पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का जो फार्मूला हमारे पास होता है वो स्टूडेंट होता है फोर एल। तो एल तो हमारे पास एल की वैल्यू है, एल की वैल्यू हमारे पास कितनी है, eighteen, fifteen point eight one, fifteen point eight one है ना। तो हमने क्या लिख देना है, fifteen point eight one C M. अब हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं जी, fifteen point eight one, fifty point eight one multiply by four, sixty three point two four आ रहा है, sixty three point two four centimetre आ रहा है। आप इसको बेशक सिक्सटी थ्री पॉइंट टू और इसमें आगे आप लिखोगे correct to one decimal place, ठीक है। अब देखो वन decimal place मतलब पॉइंट के बाद हमें एक डिजिट चाहिए। तो जैसे कि मैं आ, उसका अप्रोक्सीमेशन ये होती है कि अगर आ, जिस डिजिट, डिजिट तक आपने लिखना है उसके बाद वाला डिजिट आपने देखना है। तो हमने लिखना है डिजिट कहाँ तक, आ, इसको फोर, टू को देखना है। टू के बाद वाले डिजिट की बात करें तो ये हमारे पास क्या है, फोर है। अगर ये हमारे पास फोर है तो इसलिए ये टू टू ही रहेगा। अगर इस फोर की जगह five six seven eight nine इन डिजिट में से कोई होता तो ये टू जो है वो वन इंक्रीज कर देता, टू को हम क्या बना देते, थ्री बना देते। लेकिन जब भी राउंड ऑफ का यही होता है या करेक्ट टू decimal place का ये होता है कि जिस डिजिट तक आपने कर, अ, उसको राउंड ऑफ करना होता है, जैसे कि इसमें टू, टू तक करना है, तो उसके बाद वाला डिजिट अगर फाइव या फाइव से बड़ा हो तो पिछला वाला डिजिट वन इंक्रीज हो जाता है, लेकिन अगर फाइव से छोटा हो, जैसे फोर छोटा है फाइव से, इसलिए ये जो डिजिट है ये चेंज नहीं होगा, ये टू ही रहेगा, क्योंकि उसने कहा था वन decimal place तक लिखे, तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। वीडियो को पास करके ये उतार लें ताकि नेक्स्ट क्वेश्चन करें। Question nine, student question nine की बात करें तो क्वेश्चन नाइन में वो ये कह रहा है the volume of a box in a shape of a cube is two one nine seven centimetre cube, find the area of one side of a cube. अब वो कह रहा है कि भाई एक क्यूब शेप का एक बॉक्स है, मतलब क्यूब शेप ऐसा होता है ना, थ्री डायमेंशनल बॉक्स है, ठीक है। Area of one side of box वो क्या कह रहा है कि फाइंड करो। तो एरिया अगर एक साइड बॉक्स की कि एक साइड की अगर हम बात करते हैं तो लाजमी बात है अगर उसकी जो एक साइड होगी तो उसकी लेंथ और ब्रेड्थ हमें यानी कि चाहिए होगी। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमारे पास length of each side of box जो है वो होनी चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसका क्यूब रूट इस पर लगा के मैं ज़रा सॉल्व कर दूँ, फिर आपको बताता हूँ। पहले लिख लूँ length of each side of box is equal to, वो क्या है 2197 cm cube, क्योंकि ये बात हो रही है वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम हमेशा क्यूब में होता है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट उसकी होती है, तो इसका क्यूब रूट लेंगे। ठीक हो गया जी। अच्छा, आपने क्यूब रूट, अ, कैसे लेना है, ये, अ, आपके पास शिफ्ट का बटन होता है, आप शिफ्ट का बटन दबाते हैं, ये शिफ्ट का बटन दबाना है। शिफ्ट का हो सकता है अगर कैलकुलेटर आप, मुझे नहीं पता कितना के लिए नज़र आ रहा है, शिफ्ट का, शिफ्ट का बटन दबाएं, ये जो ऑन वाला बटन होता है इसके नीचे बिल्कुल, अ, ये क्यूब रूट होता है, जिस उस बटन के बिल्कुल ऊपर, अ, ऊपर तो नहीं, यानी इस, अ, के ऊपर वाली साइड पे, इस, इस बटन के ऊपर नहीं, बिल्कुल बटन के ऊपर एक इस तरह एक, अ, लिखा हुआ है। ठीक है, ये वाला बटन आपने दबा, दबाते हैं तो क्यूब रूट आ जाता है। आगे वैल्यू टाइप कर दें 2197, तो ये 13 आ जाते हैं। अदरवाइज ये क्यूब रूट और ये चीज़ें तो आपको पता होनी चाहिए कि अगर स्केयर, किसका स्केयर क्या होता है, यानी अगर 15 के 15 तक अगर आपको स्केयर याद है और क्यूब रूट याद है तो बहुत सारा मैथमेटिक्स का आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, खास करके जो टेस्ट वगैरह होते हैं उनमें ये चीज़ें बहुत, अ, काम आती हैं। तो ये इससे कट के हमारे पास क्या हो गया, 13 सेंटीमीटर आ गया, length of each side of box आ गई। अब हमने क्या फाइंड करना है, एरिया फाइंड करना है, area of each side of each side of box. तो वो क्या होगा, वो, अ, होगा जी इन दोनों को, यानी कि, अ, लेंथ मल्टीप्लाई बाय, अ, ब्रेड्थ होगा। तो इसलिए, अ, ये, अ, अब इसकी जो शेप है ये हमारे पास, अ, क्या होगा जी, अ, दोनों का, यानी कि, अ, area of one side of box जो है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ उसकी, अ, जो है आ जाएगी सेम ही 13 centimetre into 13 centimetre, 169 centimetre, अ, स्क्वायर आ जाएगा। क्यों कि C M C M C M square हो जाएगा, तो एरिया हमेशा स्क्वायर में होता है, तो 13 को 13 से मल्टीप्लाई किया 116 सेंटीमीटर। सबसे पहले हमें इसकी लेंथ निकाली है, फिर लेंथ का हमने स्क्वायर लेना है, तो हमारे पास एरिया आ जाएगा। लेंथ इज इसकी, क्योंकि हर साइड की, क्योंकि length of each side of box, her side की 13 है, तो लाजमी बात है फिर लेंथ जो होगी वही ब्रेड्थ होगी, लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ होता है, तो हमारे पास ये क्या आ जाएगा जी, अ, सारी साइड, मतलब ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि उसके बहुत सारे स्केयर जो क्यूब होते हैं ना उसके बहुत सारे जो स्केयर मिलकर वो क्यूब, अ, बन जाता है, आप, अ, इस तरह भी समझ सकते हैं। ठीक है, तो यूँ हमारे पास क्वेश्चन नंबर 9 जो है वो कंप्लीट हो गया। अच्छा स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 में वो ये कह रहा है कि if P Q, uh, are whole number such that P Q, uh, P multiply by Q is equal to 37। अब कह रहा है कि पी क्यू दो होल नंबर है जिनका प्रोडक्ट जो है पी क्यू वो क्या है, 37 है। ठीक है, Find the sum of, find the value of p plus q, यानी सम इनका फाइंड करना है। ये उसने क्या दे दिया, गिवन है। फाइंड जो हमने करना है ना, फाइंड ये करना है p प्लस q जो है वो स्टूडेंट हमने फाइंड करना है। तो अगर देखें 37, तो p और q दो कोई होल नंबर हैं जिनको मल्टीप्लाई करेंगे तो 37 बनेगा। तो इसका मतलब है कि p q जो भी दो वैल्यू हैं उन दोनों को ऐड करने से 37 बना है। तो बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत आसान सा क्वेश्चन है। 37 असल में क्या है, एक prime number है। ये तो हमें पता है कि 37 पे कोई टेबल नहीं जाता, सिर्फ दो टेबल जाते हैं, 1 एंड, uh, 37। तो हम, हमने लिखना है सिंस 37 is a prime number, कि भाई जो आप हमें दे रहे हैं वो क्या है, prime number. So it has, so it has only two factors, कि भाई इसके सिर्फ टू फैक्टर्स होंगे, that is 1 and 37, यानी इसके दो फैक्टर होंगे 1 एंड 37। और जो 1 और 37 है, आ, ये 1 पी भी हो सकता है और 1 क्यू भी हो सकता है। 37 पी की भी वैल्यू हो सकती है, 37 क्यू की, मतलब ये जो, आ, वैल्यू है ना 1 और 37, ये 1 मल्टीप्लाई बाय 37 करो या 37 मल्टीप्लाई बाय 1 करो, दोनों सूरतों में हमारे पास क्या आता है, 37 ही आता है। इधर P, uh, Q like 1 and 37 और 37 एंड 1, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब वैल्यू इनकी हो सकती है। अच्छा, अब हमारे पास, अ, अ, क्या है, अ, अच्छा एक और चीज़ है कि इसको, अ, ब्रैकेट में, अ, बेशक इस आगे ना ब्रैकेट में आप यूं भी लिख लें, 1 मल्टीप्लाई बाय 37, अ, और, और 37 मल्टीप्लाई बाय 1, यानी ये इस चीज़ को साबित करेगा कि भाई, अ, अ, जो P है वो 1, अगर 1 होगा तो Q 37 होगा, और अगर P 37 होगा तो Q 1 होगा, सही है। तो अब हमारे पास, अ, क्या होगा, and, uh, sum of, sum of P plus Q क्या हो जाएगा, 38 हो जाएगा, यानी कि 1 plus 37 is equal to 38 और 37 plus 1 is equal to 38। ये इस तरीके से बिल्कुल आपने लिख देना है तो आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि ये, अ, इसके 37, अ, prime number है, इसलिए prime number के दो ही फैक्टर होते हैं, एक वो खुद होता है और एक उसके साथ 1 होता है, इसलिए इस इनका सम जो है अगर प्रोडक्ट इतना है तो सम इसका इतना होगा। तो इस तरीके से हमारे पास जो क्वेश्चन, अ, टेन, अ, टेन हो गया, सॉरी 11 हो गया, कंप्लीट हो गया। अच्छा, अब, अ, हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 को। इधर ही थोड़ी सी जगह है, इधर ही हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं।
Question 12। अब क्वेश्चन 12 में वो कह रहा है if n is a whole number such that, uh, n multiply by n plus, uh, 42 is a prime number. अब वो कह रहा है, uh, एक तो बता रहा है कि n is a, uh, a whole number है, n क्या है, whole number है, n is a whole number, एक चीज़ वो, वो ये हमें बता रहा है। अ, दूसरा बता रहा है कि, अ, गिवन बता रहा है कि, अ, n into n plus 42 is a prime number. अब वो दूसरी बात कर रहा है n into n plus 42 is a prime number, ठीक है, ये दो चीज़ें बता रहे हैं। अच्छा, आप इसको दूसरी तरह भी लिख सकते हैं, as it is given that n, इसको यूं भी लिख लें और आसान आपको बता दूं। आप लिखें जी since n into n plus 42 is a prime number, prime number. अब क्या है कि n into n plus 42 एक prime number है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर सिर्फ मैं 42 को देखूं, इसमें से मैं 42 को निकाल लूं, तो 42 तो मेरे पास prime number नहीं है, ये तो एक कंपोजिट नंबर है, या, या इवन आप उसे कहें। तो, अ, इसका मतलब ये हुआ कि n एक ऐसा नंबर है जो इसके साथ ऐड होकर वही नंबर मल्टीप्लाई करें तो वो prime number बन जाए। तो इसका मतलब, अ, ये हुआ कि हमारे पास अग-, अ, एक और नंबर होगा ज-, जो क्या होगा, 1 होगा, यानी n is equal to हमारे पास क्या होगा, 1 होगा। कैसे? अगर मैं यहाँ लिखूँ 1 मल्टीप्लाई बाय 1 प्लस 42, तो, अ, अ, ये कितना हो जाएगा, 42 प्लस 1, 43 इंटू 1, 43, जो कि वाकई एक prime number है, ठीक है, 43 एक, अ, prime number है। ये वैसे मैंने आपको, अ, समझाने के लिए, अ, जो है, अ, लिख दिया। Since n into n plus 2 is a prime, uh, number, so 1 has to, uh, has to be one of its two factors. बात समझने की है कि prime number वो होता है जिसका एक फैक्टर 1 होता है और दूसरा फैक्टर कौन सा होता है, अ, वो खुद होता है, यानी कि दूसरा फैक्टर वो खुद, खुद होता है। अ, सो, वन होता है देन दो, तो वैल्यू क्या हो जाएगी, so n is equal to क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। So n is equal to therefore n की वैल्यू वन होगी। तो अब हमारे पास इसमें वैल्यू पुट कर दो, one multiply by one plus forty two, तो आ, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर्टी थ्री आ जाएगा। फोर्टी टू प्लस वन कितना हो जाएगा, forty three one forty three, that which is that is a prime number. तो यूँ हमारे पास उसने आ, क्या कहा था कि जी भाई वैल्यू इसकी फाइंड करो, तो इसके पीछे आ, एक दफ़ा चलें और आपको बता दूँ प्रॉपर लिख दूँ एक्स, यही वैल्यू आप दोबारा इधर लिख लें, n into n plus forty two और इसके आगे वन, जैसे मैंने लिखा उस तरह लिख दें, या आ, ये वैल्यू एन की जगह वन पुट करके लिख दें, one multiply by forty three is equal to forty three. तो यूँ हमारे पास एक्सरसाइज आई थिंक कंप्लीट हो गई है। यस, और कह रहे एक्सप्लेन योर आंसर, क्योंकि उसने आंसर को एक्सप्लेन करने का कहा था कि, तो हमने एक्सप्लेन कर दिया कि since n into n plus two is a prime number, so one has to be one of its two factors, यानी कि वन उसमें से एक फैक्टर होगा, तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो हमने वन एन की जगह पुट किया, सॉल्व किया, तो हमारे पास आंसर आ गया। तो इस तरह हमारे पास जो है क्वेश्चन नंबर इलेवन कंप्लीट हो गया। आई होप ट्वेल्व भी इनफैक्ट आई होप कि समझ आया होगा। कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।